तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको Play Store के चार ऐसे Hidden Settings के बारे में बताने वाला हूँ जिससे आपका जो है प्राइवेसी लीक होने से बच सकता है। और अगर आपके बच्चे जो है छोटे-छोटे हैं और उनको जो है इलीगल ऐप दिख जाता है Play Store पर, तो वो क्या करते हैं, डाउनलोड कर लेते हैं, तो वो भी आप रोक सकते हैं और अपना ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बचा सकते हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस नहीं करना। और अगर इस वीडियो को आप जान लोगे Play Store के चार khufiya setting के बारे में, तो आप अपना प्राइवेसी लीक होने से बचा सकते हो और बच्चों का प्रोटेक्शन भी बचा सकते हो और पैसा भी खर्च होने से बचा सकते हो। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। मेरा नाम है ओम और आप देख रहे हैं Tech Om support YouTube channel. Video start करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अगर आपने वीडियो शेयर नहीं किया है तो वीडियो शेयर कर लीजिए अपने जो भी व्हाट्सएप में आपके आपके फैमिली है उस पर आप शेयर कर लीजिए, ताकि वो भी ये सेटिंग जानकर हैरान हो जाए, चार khufiya setting जानकर हैरान हो जाए Play Store के बारे में, और उनका भी ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का प्रोटेक्शन बना रहा है और जो है पैसा बचा रहा है और मतलब बहुत बहुत चीज़ें हैं जो कि Play Store में आपको देखने के मिल जाएगा। और वीडियो को जरूर शेयर करें। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। मेरा नाम है ओम और आप देख रहे हैं Tech Om support YouTube channel. तो सबसे पहले जो है आपको अपने Play Store App में आ जाना है। जैसे कि ये हमारा Play Store App हो गया और मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ पहला सेटिंग के बारे में। पहला सेटिंग में यह है दोस्तों कि अगर आपके बच्चे के मोबाइल में, जैसे कि आपका बच्चा Play Store खोला है और वो जो है ऐप डाउनलोड कर रहा है और ऐप डाउनलोड करते करते जो है उसके सामने एक इलीगल ऐप आ जाता है, जो कि गेम हो या ऐप हो, तो वो जो है सिंपली डाउनलोड कर लेता है। तो वो आप कैसे बचा सकते हो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, जो कि फर्स्ट सेटिंग में है। यहाँ पर आपको जो है लोगो पर क्लिक करना है, प्रोफाइल पर। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा settings नाम से, settings पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो फैमिली, मतलब फैमिली के लिए इस ऑप्शन को बनाया गया है, तो आपको फैमिली पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पेरेंटल, पेरेंटल कंट्रोल, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए पेरेंटल कंट्रोल are of, तो इसको जो है आपको ऑन कर देना है और यहाँ पर जो है पिन देना है। जैसे कि मैं चार टू जीरो देता हूँ, एक दो तीन चार, चार जीरो दे दिया और यहाँ पर ओके कर देना है और फिर इसको जो है फिर से कंफर्म कर देना है और ये जो है हमारा हो गया है। और यहाँ पर आपको ऐप्स एंड गेम देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अगर आपके बच्चे तीन साल से ज़्यादा है, सात साल से ज़्यादा है, बारह साल से ज़्यादा है, सोलह या अठारह, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो अपने मन से। जैसे कि यहाँ पर मैं तीन साल से सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर गॉट it कर लेता हूँ, इसकी मैं यहाँ गॉट it कर देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा तीन साल प्लस हो गया और यहाँ पर आपको सेव कर देना है। अब जो है आपके जितने भी तीन साल के बच्चे हैं, मतलब आपके मोबाइल चलाते हैं, तो उनके जो है Play Store पर इलीगल ऐप अब आएगा ही नहीं। तो इस सेटिंग को है जरूर आप अलाउ कर लेना और फिर यहाँ से आप सिंपली बैक आ जाना। ये तो होगा दोस्तों पहला सेटिंग। अब मैं आपको बता रहा हूँ दूसरा सेटिंग के बारे में। दूसरा सेटिंग में यह है दोस्तों कि अगर आपने कोई सा भी एक गेम डाउनलोड किया, जैसे कि वो फ्री फायर हो गया, बीजीएमआई हो गया, कोई सा भी गेम हुआ, लेकिन उसमें जो है हम लोग को लेवल अप करने के लिए, यानी कि ज़्यादा प्रोफेशनल गेम बनाने के लिए उसमें जो है डायमंड देना पड़ता है और फिर ज़्यादा से ज़्यादा जो है पैसा लगाना पड़ता है। और उसमें क्या होता है कि आपके जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो जो है डायमंड टॉपअप कर देते हैं, वो भी बैंक के पैसे से, वो भी मतलब फ़ोन पे है और वहाँ से जो है आपके बच्चे जो है पैसे यहाँ से उठा लेते हैं और अपना गेम में जो है पैसा लगा देते हैं, तो वो आप कैसे बचा सकते हो। और ये जो है बहुत ही सिक्योर है दोस्तों, इससे जो है आपका ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बचेगा। अगर आपके बच्चे जो है गलती से टॉपअप कर देते हैं कोई भी गेम में तो आप वो पैसा बचा सकते हो, यानी कि आप ही हो गए, आपसे भी गलती से हो गया तो आप वो बचा सकते हैं। तो सिंपली आपको चल जाना है यहाँ पर प्रोफाइल में। प्रोफाइल में जाने के बाद यहाँ पर फिर से आपको settings में जाना है और settings में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऑथेंटिकन, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिक्वायर्ड ऑथेंटिकल फॉर परचेस, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका सिलेक्ट रहेगा for all purchase through Google Play on this device. मतलब ये हमको कोशिश बोलने की कोशिश कर रहा है कि यहाँ पर आपका जो है कोई सा भी गूगल प्ले पर गेम हो, डिवाइस हो, यहाँ पर आपका पैसा जो है परचेस हो सकता है। तो आपको क्या कर देना है, यहाँ पर आपको नेबर पर क्लिक करना है और जो है गूगल पासवर्ड, जो भी आपका गूगल पासवर्ड है यहाँ पर आपको देकर यहाँ पर ओके कर देना है। और इससे जो है आपका जो है पैसा कभी भी नहीं लगेगा। अगर आपके बच्चे जो है गलती से टॉपअप कर देते हैं तो उसमें जो है आपका पैसा नहीं लगेगा और वो गलती से भी कर देंगे तो उसमें आपका पैसा नहीं कटेगा फ़ोन पे से। तो ये हो गया दोस्तों दूसरा सेटिंग जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। इससे आपका ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बचेगा। अगर आपके बच्चे जो है टॉपअप कर देते हैं फ़ोन पे से तो आपका जो है पैसा बच जाएगा। तो ये तो हो गया दूसरा सेटिंग। अब मैं आपको बता रहा हूँ तीसरा सेटिंग के बारे में। तीसरा ऐप में यह है दोस्तों कि मतलब आप जो है यहाँ पर आ जाते हो Play Store में और सोचते हो कि मेरा जो है यहाँ पर कोई सा भी ऐप डाउनलोड कर लेता हूँ, जैसे कि ये हो गया, कोई सा भी मतलब ऐप डाउनलोड कर लेते हो और उसका जो है आप कुछ प्रोसेसिंग समझते ही नहीं हो कि वो मेरे मोबाइल के लिए हार्मफुल है या नहीं है। तीसरे सेटिंग में मैं आपको एक ऐसा सेटिंग बताने वाला हूँ जिससे आप कोई भी इलीगल ऐप डाउनलोड कर देते हो जो कि आपके मोबाइल के लिए अच्छा ना हो, वो भी बहुत ही ख़राब हो और उससे जो है आपका प्राइवेसी लीक हो सकता है। तो उसको जो है आप सिंपली जो है ऑफ कर सकते हो और वो जो है आपका जो है इलीगल यहाँ पर ऐप नहीं आएगा और जो है बिना मतलब का ऐप जो है ये Play Store आपको देगा ही नहीं। और फिर अगर आपका डाउनलोड भी हो जाएगा तो ये Play Store आपको बता देगा कि भाई ये तुम्हारा जो है बहुत ही ख़राब ऐप है, आप इसको जल्दी से जल्दी डिलीट कर दो, नहीं तो आप आपका जो ये ऐप है ये बहुत ज़्यादा प्राइवेसी आपका लीक कर देगा। तो इसको जो है आपको ऑन कर कर रखना चाहिए। उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको प्रोफाइल में जाना होगा। प्रोफाइल में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा प्ले प्रोटेक्ट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आप सोचेंगे कि भाई ये टर्न ऑन करने के लिए बोलेगा, बस इसका काम हो गया, स्कैन करने के लिए बोलेगा और हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, उसके साथ मैं आपको एक और सेटिंग बताऊंगा जो कि खुफिया है। यहाँ पर आपको ऊपर देखने के मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हो सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा आपको। यहाँ पर आपको सेटिंग पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इसको जो है आपको ऑन कर देना है। इससे जो है आपका जो है खराब खराब ऐप जो है ये पूरा स्कैन कर कर आपके पास भेजेगा। अगर वो ऐप जो है अच्छा नहीं रहेगा तो यहाँ पर आपका यहाँ पर आ जाएगा ऐप जो है हार्मफुल है। देखिए हमारे जो है ऐप में कोई सा भी हार्मफुल ऐप नहीं है, यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा नो हार्मफुल ऐप फाउंड। तो यहाँ पर आपको एक बार स्कैन कर लेना है और फिर जो है पूरा मतलब समझ लेना है कि मेरे मोबाइल में हार्मफुल ऐप है या नहीं है। देखिए मेरा स्कैन हो गया और यहाँ पर देखने को मिल रहा है नो हार्मफुल ऐप फाउंड। तो ये तो होगा दोस्तों तीसरा सेटिंग जो कि आपका जो है बहुत ही ज़्यादा मतलब मोबाइल जो है सिक्योर हो सकता है और आपका प्राइवेसी लीक होने से बच सकता है। तो ये तो हो गया तीसरा सेटिंग। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ चौथे सेटिंग के बारे में, जो कि हमारे इस वीडियो का लास्ट सेटिंग होने वाला है। अगर आप उसको कर लेते हो तो यार आपका मोबाइल जो है इतना सिक्योर हो जाएगा, यानी कि आप कोई भी ऐप डाउनलोड करोगे तो आपका उसमें जरा सा भी प्राइवेसी लीक होगा नहीं। अगर आप इसको कर लेते हो तो वो कैसे होगा दोस्तों, यानी कि मतलब कोई सा भी बंदे रहते हैं वो क्या करते हैं, मतलब कोई सा भी ऐप जो है सर्च कर लेते हैं, चाहे कि वो हो गया कैमरा, टॉर्च, फ्लैश लाइट, ये सब जो है सर्च कर लेते हैं। उसके बावजूद भी मतलब यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में जो है ये सब रहता है, तब भी वो सर्च कर करके जो Play Store पर ऐप डाउनलोड करते हैं, टॉर्च, कैमरा, ये सब डाउनलोड करते रहते हैं, जो कि हमारे इस मोबाइल में है ही है। देखिए कैमरा भी है यहाँ पर, फ्लैश लाइट भी है, लेकिन फिर भी लोग जो है बाज नहीं आते हैं और ये सब जो डुप्लीकेट ऐप डाउनलोड करते रहते हैं। तो ये देखिए, जैसे कि मैं यहाँ पर कैमरा ओपन करता हूँ, सॉरी ट्रू कॉलर हो गया, यहाँ पर मैं कैमरा ओपन करता हूँ, यहाँ पर कैमरा है, यहाँ पर मैंने कैमरा ओपन किया और ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे कैमरा आ गए हैं, लेकिन हमारे मोबाइल में तो कैमरा है ही, मतलब इसका क्या ज़रूरत है, लेकिन फिर भी लोग जो है ये डाउनलोड करते हैं। जैसे कि ये हो गया, देखिए यहाँ पर कितना डाउनलोडर्स है, पाँच मिलियन प्लस डाउनलोडर्स हैं। और आप जो है यहाँ पर बिना इंस्टॉल किए जो है आप इसका प्राइवेसी पूरा जान सकते हो, यानी कि ये जो है क्या क्या का परमिशन मांग रहा है, डुप्लीकेट परमिशन मांग रहा है या फिर हम लोग का जो है प्राइवेसी लीक करने के लिए परमिशन मांग रहा है, तो आप बिना इंस्टॉल करे ही आप वो चेक कर सकते हो। इंस्टॉल के नीचे आपको एक ऑप्शन देखने मिलेगा अबाउट this app, यहाँ पर आपको जाना है और जाने के बाद थोड़ा सा आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, देखिए ऐप परमिशन, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर वो सब देखने को मिल जाएगा, जो कि ये डाउनलोड करने के बाद जो है आप इसको ऐप को खोलोगे तो यहाँ पर आपसे जो है ये सब परमिशन मांगने लगेगा। देखिए कैमरा, कैमरा का परमिशन ठीक है भाई, कैमरा जो है कैमरा का परमिशन लेना ही चाहिए। और ये जो है लोकेशन का लग रहा है, बताइए कैमरा में लोकेशन का क्या मतलब हुआ है यार, लोकेशन का क्या ये जो है परमिशन लेने लगा, फिर माइक्रोफोन का परमिशन लेने लगा, और स्टोरेज तक ठीक है, लेकिन अदर्स भी आ गया। देखिए मतलब और भी ज़्यादा जो है परमिशन मांग रहा है, ये बहुत चीज़ का परमिशन मांग रहा है हम लोग से। और ये जो है आपका हार्मफुल ऐप है या नहीं है आप यहाँ से चेक कर सकते हो। जैसे कि लोकेशन है, कैमरा में लोकेशन का क्या मतलब हुआ बताइए आप ही। तो ये इससे जो है आप मतलब अपना जो है पहले ही डाउनलोड करने से पहले ही आप जो है पता कर सकते हो कि ये मेरे मोबाइल के लिए अच्छा ऐप है या नहीं, ये जो है मेरा प्राइवेसी लीक कर सकता है, प्राइवेसी लीक कर पाएगा या नहीं। तो ये यही सिर्फ ऐप नहीं है, आप यहाँ पर कोई सा भी ऐप देख लीजिए, यहाँ पर जाकर यहाँ पर जाकर कोई सा भी ऐप, मतलब ये सब ऐप के लिए है, वो सिर्फ यही ऐप के लिए नहीं है। आई होप्स कि आपको ये छोटा सा Play Store के बारे में चार खुफिया सेटिंग पसंद आया होगा। अगर आपके लिए ये यूजफुल साबित हुआ है तो वीडियो को जो है एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने जो है ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सअप पे शेयर करिए ताकि वो भी जान सके ये व्हाट्सअप के मतलब Play Store के चार खुफिया सेटिंग, ताकि उनका भी जो है प्राइवेसी लीक होने से बचे और पैसा ज़्यादा से ज़्यादा बचे। तो I hopes कि आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।